Student's, कुछ तुछ अटोपिक is steps in the shape of objective. The next step is select three project that you do not like. हमने पहले क्या देखा, हमसे कुछ ऐसे project दिये, जिस पर हमें study कर देखी यह, ठीक है और हमने कुछ बूशन देखाने कि इसमें हमारे ने good क्या है मतलब क्या positive इसका सटार क्पा देखा अब हमें इसका ये negative part दिखते हैं कि इसमें हमें क्या चाज़ी पसंद नहीं है Okay, so first one is the again answer is three questions Okay, अब हमें फिर से three questions पर काम करना है उपरवाला case के हमें क्या देखा था? Three questions पर काम किया था? उसमें पर positive part देखा कि हमारें क्या अच्छी है उस project को find out करने के लिए उस project पर काम करने के लिए अब हमें देखना है What? First one is what do you dislike about the project? मतलब जो project का सर्च कर रहे हो उसके उस project के किस चीज को पसंद नहीं कर रहे हो तो देखे students हमें हर तरह किसी चीजों को देखना पड़ता है आपना पड़ता है Right? उसका हुल्याम का evaluation करना पड़ता है तो हमें उसका good part की देखना होता है और bad part Good part इसने कि हमें में स्व्रेंड बनता है bad part इसलिए कि आगे जब हम इसमें काम कर रहे हैं तो ऐसी कुछ अडचले हमारे से कुछ हुकामते पैमियर्स आ सकते हैं तरह कि हम इसके लिए पहले से ही prepare रहे है Okay, well next one is the what is bad about the project मतलब क्या चीज है इस project में जो हमें मतलब अच्छी हमारे अच्छी नगी है And next one is the why is the project bad मतलब हो project bad क्यों है इस पर हमें इसर पोच करनी है मतलब आप पोच कर रहे हैं आप objective बना रहे है उब्जेक्टिव का vibrant बना रहे है इस मेरे प्रड़ हाय तो हमें उसकी सीमााby को भी देखना ह awhile कि लिए तुने दायरे करेंक करने हम उस फषिसकर बना सकते हमाँ उस आफ़철 प्रजेक्टिब को रेट कर सकते हैं तो हम आए दायरों को समझना है लिम्टेशन्स को समझना है जिसे आगे हमें दने निकलना है, ठीक है? तैन एक साथ शुछ पाल इस इंटिकरिटिग आइडियास, मतलब जो आइडियास में लेकिनी फर्स स्टेप पर हमें आइडियास रहरा रहा है तो हमने बहुत सारी आइडियास वहारा दोगार को आया था अब इंटिकरिटिग आइडियास का मतलब आप यहां के हमें सारी आइडियास का एडियास को एक आइडियास को एक आइडिया में कनवर्ट करना है And the last one is defining research objective इतनी लगे जोडी प्रोसेस के बाद अब हमें objective defined यहां पर करना है research का Okay students, thank you